प्रेवर्ज के अंदर ना मैं कभी सत्ता में आया, ना मैंने कभी सत्ता देखी, मैं हमेशा विपक्स की भूमी का निभाई और मैं बुठाने के अंदर कदम मत दिया मैंने, क्या इसी निया है, कि जब सरकारा दीमेजर आ रही है तो मेरा तिकेट काम दिया गया, पैसे का खेल हुआ है, और राजनी ते मेरी हत्या करने का प्रियास किया है, पुरिगर दे गई, जहें तिल रात मैंने, जो इसनों दों मिकान किया, घरगर साके बज़ाद किया, लेकिन आत्रमोंने मेरे साथ दिया, मैं बुठासर का भी धन्यवाद करती हूँ, मैं देंकर उदा कभी धन्यवाद करती हूँ, जीनों ने कर राज तक मेरी पूरी लडाई लड़ी दोनों राजनितिक दलों की प्लानिंग थी, कुछ ऐसा खेला किया जाए, कि जिससे पार्टी के टिकेट मांगने वाले लोगों को मौका कम मिले, और इसी सोच के साथ दोनों राजनितिक दलों ने अपनी टिक्टों को खूब टक्टकी लगवाई, कॉंग्रिस पार्टी की तो अंतिम लिस्ट आज आई है, यानि कि जब नामांकन भरने का अंतिम दिन है, और उसके अंदर मात्र एक घंटे का भी समय जब नहीं बचा था, उस समय तक कॉंग्रिस अपने केंडिडेट जारी करती रही, रहताश खटाना को टिकट दिया, रहताश खटाना ने कॉंग्रेस जोइन की, और रहताश खटाना को सोना से टिकट दिया, मात्र बारा बजए के आसपास एक message viral हुआ था कि रहताश खटाना कॉंग्रेस में जा सकते है एक बज़े रहताश खटाना कॉंग्रेस में गए डेड़ बज़े रहताश खटाना को सोना का टिकट मिला जो मैं आपको बता रहा था की दोनों राजनीतिक दलों ने भारती जन्ता पार्टी की अंतिम जो सूची आई थी वो कल देर रात को आई थी तीन कैंडिडेट की सूची जिसके अंदर महंदरगण और दूसरा फरिदाबाद नाइटी और तीसरा सिर्शा ये तीन नाम बाकी रह गए थे तीन साथ कैंडिडेट्स की लिस्ट हैं वो साथ केंडिडेट लिस्ट उन्ने जारी की और साथ सूचियों के अंदर उन्होंने अपने 90 कैंडिडेट Risk ما इदान सबसे बड़ी सूची थी जिसके अंदर 40 कंडिडेट का नाम था उससे चोटी सूची जो सबसे पहले आई थी जिसके अंदर 31 कंडिडेट का नाम था बाकी में किसी में एक में किसी में दो किसी में चार किसी में साथ इस प्रकार से साथ सूचिया जारी की कॉंग्रेस की सोच थी कि उनके बागी ना हो और भारती जंता पार्टी की भी सोच थी कि उनके बागी ना हो भारती जंता पार्टी की अंतिम सूची के आपको बता दूँ जो तीन सदस्य सूची जारी करी भारती जंता पार्टी ने उसके अंदर फरिदाबाद NIT 86 के लिए बीजेपी ने सतीश फागना को टिकेट दिया और सतीश फागना के मुकाबले नगेंदर भडाना जो वहां से टिकेट के दावेदारी कर रहे थे पूर विधायक वो निर्दलिये फारम भरने के लिए नॉमिनेशन दाखिल करने के लिए आज पहुंच गए रूट शो करते जहां पर भारती जन्ता पार्टी ने कमल सिंग यादव को टिकेट दिया मैंने कहा था एक वीडियो में आपसे बास शेयर की थी कि अगर बीजेपी ने रामबिला शर्मा जी को पूरी तरह निप्टाने ठिकाने लगाने की सोची होगी तो फिर यहां से कमल सिंग यादव क सामने आनत्य है अब अगली बात मैं आपसे करूं तो कॉंग्रेस की बात कॉंग्रेस के बारे में बड़ी चर्चाएं थी कल रात को सोशल मीडिया पर पोस्ट वायरल हो रही थी कि हिसार की जो सबसे अमीर महिला हैं पूरे देश की और जो हिसार की विधायक रही हैं हर्या लिये नामांकन करने पहुंची हिसार से उन्होंने अब इंडिपेंडेंट के तौर पर नामांकन कर दिया है और मैं आपको बता दूं कि हिसार का चुनावी रण रोचक होगा और सवित्री जिंदल कमल गुपता और कॉंग्रेस के बीच तिकोना मुकाबला होगा अगली व लित नागर कैंडिडेट नामांकन करने के लिए निर्दलिय है रोते व लखते हुए उन्होंने अपने समर्थकों अपने कारे करता हूं के बीच कहा रोते बिलगते हुए 15 साल से कॉंग्रेस के साथ था सत्ता से दूर रहे हमेशा उसने अपने संबोधन में ललित नागर ने कहा कि तब भी वो कॉंग्रेस के साथ थे जब कॉंग्रेस के साथ कोई नहीं हुआ करता था रोते बिलगते हुए लालित नागर नामांकन करने कई को टिकर दे कर भेज दिया जिसको लोग नाम से नहीं जानते गाम से नहीं जानते जिसको सगल से नहीं जानते क्या ऐसे ही लोगों को पार्टी टिकर देगी कि आज तो मैं इतना तूट चुका हूँ मैं इलक्षन नहीं लड़ पाऊंगा अगर इलक्षन लड़ोगे तो आप पिलेक्स लड़ोंगे मैं नहीं लड़ पाऊगा गजराज भात्वर नागर जी के बाद सन सततर के बाद एक ऐसा चांस आ रहा था कि सरकार भी आ रही है लडित नागर जीत रहा है और लडित नागर हो सकता है मंतरी भी बने लेकिन सत्रुओं ने मेरी पीठ में छुरा घोप भी है यह चौणासी के विकास को रोका गया है रोते बिलगते वे शारदा राटहूर भी नामांकन करने के लिए शारदा राटहूर की ती prisoner से कंडिडे ती टिकेट चाहा रही थी टिकेटं में पराग शर्मा को दिया तो रोते हो शारदा राटों बहूंच गई कि अधियर दे गई जहें तिन रात मैंने दो इंटो टों में काम किया अधर गर्चा के प्रचार किया लिकिन आप लगोंने मेरे साथ दिया मैं हुदा साथ का भी धन्यवाद करती हूँ भाई की बेंदर हुदा का भी धन्यवाद करती हूँ जिनोंने कर रात तक मेरी पूरी लड़ाई लड़ी उन्होंने पूरी कोशिश करी कि यहां से मैं चुनाम लड़ू लेकिन शायद उनकी बात नहीं बत्पाई सुभाबी उनका टेलेफोन आया था अब बहुत अफ्सोर से दोने चाहिए थिया मुझे या में सबसे ज़्यादा में अगर दुख है तो आपकी टिकित का है मैं यहां कॉंग्रेस पार्टी के प्रमारी कि अगर अगली आपसे बात करूं तो रोहिता रेवडी पानीपत से उन्होंने मई के अंदर ही मई महा में लोगसबा चुनाव से ठीक पहले भारती जनता पार्टी छोड़ करके कॉंग्रेस जोइन की थी बुले शाह को टिकट दिया है कॉंग्रेस ने और रोहिता रेवडी पहुँच गई है निर्दलिये फारम भरने के लिए कॉंग्रेस छोड़ दी उन्होंने चार लाइन की चिठी लिखी कॉंग्रेस के परदेश द्यक्ष उधैवान को कि कॉंग्रेस छोड़ रही हूं इनके अलावा गर आप कहें तो नलवा से संपसिंग तयारी कर रहे हैं संपसिंग ने अपनी पंचायत बुला ली निर्दलिये तयारी कर दी और तमाम विधान सभा सीटे हैं क्योंकि अभी नामांकन का दौर चल रहा है तीन चार बज़े तक नामांकन होंगे क्योंकि जो लोग पहुंच जाएंगे स्टीम कार्यालिया में उन सब के नॉमिनेशन फॉर्म लिये जाएंगे आपको बताऊंगा कि कितने कॉंग्रेस के बागी हुए लेकिन ये जरूर है कि कॉंग्रेस और भाजबा ने जो सोचा था कि टिकट की टक टकी लगवाने दो लोगों को जब टिकटे लेट होंगी तो भागम भाग कम होगी निर्दली ये केंडिट कम होंगे बगावत कम होंगी लेकिन उसका कोई जो रणनीती थी वो काम्याब नहीं होई आपको क्या लगता है कॉंग्रेस और भाजबा दोनों में कितने बगावती हो सकते हैं आपको क्या लगता है कि यह बगावती, कॉंग्रेस और भाजबा का कितना खेल बिगाडेंगे और क्योंकि अब नावांकन का कारिया पूरा हो जाएगा और अब चर्चाएं शुरूओंगी कि किसमें कितना दम है तो आपको क्या लगता है कॉंग्रेस या भारती जन्ता पार्टी और फिर त्रिशंको विधान सभा हरियाना में क्या होगा कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं जुड़े रहें देश रोजाना हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें देश रोजाना के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नॉटिफिकेशन पाने के लिए बैल आइकन जरूर करें अगर आप ये वीडियो फिस्बुक या इंस्टेग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें